वाहे गुरुजी का खालशा, वाहे गुरुजी की फते! पहले जोट जलान देने ते फिर गुरु कार जान देने ते कंदे हैम मेरी जडी रूटीन ए अमरीत वेलेदी ते बहुत चंगी रूटीन है वाई गुरु जी रुटीन गुरु साइब जी रूप है आप बाणी पढ़न दा आप जीनू बल भक्षा है वाई गुरु जी फर ओिर भी पर नहीं बहता है। जहला प्रीजित कर सो की संभी है। कि सवेरे उठके उसी सब तो पहला जदो बैठते आप उठ दे हैं वाई ग्रुजी सब तो पहला बैठके मांदाई शनान करा हो नाम जपो ठीक है क्योंकि अपना वाई ग्रुजी जड़ा मानने वो ट्रेवल करके सुर्ती जड़ी है वापस शरीर देवेच मारज फिर अपना वाई ग्रुजी सब तो पहला हो सकाल पूरखनू नाम जपना चाहिए वाई ग्रुजी सिम्रन ब्यास करो 10 मिंट करो 15 मिंट करो फिर उस तो बाद आप जूठो अपना जो भी है ना उतो हो फिर आप जी नितने बानी जड़ी है वो पढ़ो वाई ग्रुजी जड़ उस तो बाद आप जी थोड़ी ब्रेक दे के फिर बैट जो नाम अभियास करो हना वाई ग्रुजी वाई गाल जाता थे अगर बानी नो विचार होंदा तो आप जी ते आप जी ने लिख्या कि मैं बड़ी कुन्फ्यूज ना होंदे क्योंकि वाई गुरु साहिब जी ने स अपने दिल दिमाग विच रखे के रखना जपो ता एको नामा अवर निराफर कामा ठीक है वाई गुरू जी और गुरु साहिब जी ने ऐह भी समझाया है अठो पहर ओ अम्रित वेला है क्या अठो पहर नाम जपना होंदा है वाई गुरु जी टे गुरु साहिब जी ने स आप संझा है कि जदो साधा मन दुबारा इस शरीर विच आन्दा है तो आनों पता लगदा है कि मेरी आंक खुलन लगिया तो लेटे-लेटे ही 10 मिनट वा गुरू गुरू जपो वाइगरू जी क्योंकि मन दा इसनान है मन दा इसनान वाइगरू जी आपका करांदे नहीं सिर कि भाणी नूं पढ़ो तो भाणी विचारो थोड़ा, ठोड़ा-थोड़ा करने विचारो आप जी अगर थोड़ा-धोड़ा भी विचारो तो आप जनू एक गल सब पहला सामा जाएगी कि माराज ने सब तो बड़ी जड़ी वड़ी आई अनान दी दसी माराज कें बंद वाइगरू जी आप जद विचारो गे तो अनुसा पता लागजेगा कि माराइज केंदे ने नितनेम दी बानी पड़ना माराइज हुकम है ना जी अपा ओ मन रहे हैं ते फिर दुज्जा हुकम क्यों नी मन रहे हैं अपा की करना है सारे दी रूटीन गुरमुखांदी तकरी वाइगरू जी कोई नीड नी होंदी कि ब्रश करना पहले या मुहा दोना नाम था मन आया शरीर विच बस नाम करा पहले अंदर दी खेड पहला बनाओ बार दा जेड़ा जेड़ा वाइगरू जी दृस्टमान शरीर देखो आज जनी तकाल ने ता मिट्टी ओना इनने कई ऑस्पाण चे रोल जन दी वाइगरू जी शरीर नो ना बोताओ करिया पहला नाम जपो फिर फिर वाइगरू जी खेड़ नो संझो कि नितने मारव धुकम है तो मारव धुकम नाम जपना भीय कि नाम जपो तुसी वाइगरू जी बास ओना देखो ताइम कर सानुर डि वाइगू जे चुछ एवला विचार आप जी बीचार करता है एक दुज़ा कोष़न है और वाइगू जा गोंदे पुछ जुछ होँछ है आपड जी जागा पूपिछ जो एफ जोन शुकाहँ देखो लिख चोटे आगा शचाह लियारे बारा एक साल गेचाए हैं अगरू है जड़ा बच्चे जनम लें अन्हें थैनलें हुना नूमेता नो आफ चाहिए बच्छी देनले सांजे राध बच्चे डेनले प्रखा पर बच्च्छी करणी पर अरे व्योग जड़ा पतर आफ है। अपने जिदे पाप नहीं करते हैं, अपा तर बड़ा कुछ करते हैं, दूटना दें अंडरी जिंदगी जी रहे हैं, काम करोद लो मुहंकार सब्सक्राइब तब एक चड़ाया है, तब जए छोटे बच्चे उन्दे ना पांच साल चार साल हो ना माननो स्टें पवित्तर है अपने जानने जानने तब उदो ना अमरी ती दाथ पेरेंट्स वलों जिवें कहलो भी उन्हा पे ओहीं मतमार को ना अमरी शकान दे बड़ा वदिया कार्ज है पर इथे वी किरपा ओधी ही बर सरी है, गुरु साहिब जी किरपा बेना तब फेर ता सारी बच्चे अमरी त पर ता जिकल चोटे बच्चे आदे कि इश्वी कटे हुं दे तक एंदा पावो थे हुकम ची हो रहे है गल्त तो तो आप पिता अमरी शकार है चोटे होते तो वाई गुरु जी ओ मात पिता उनना नू फिर रहतमर यादा भी तो दस दे और जदो बड़े हुं दे उनना न सिखाया जानता क्योंकि उनना दे मां पर भी गुर्मुख हों दे है वाई गुरु जी कि मिन उसकर्च जनम देव माराज जित्थे में जावां ते में नाम ना जोड़ सकां और दास परवान हो युं दिये ते ऐसा परवार मिल्दा गुरु मुखा जित्थे बच्चा आया जनम होया ते अमरी ते दात भी मारा इने बख्षती नामदान भी बख्षता सारी खेड़ भी समझा आती ते थे वाई गुरु जी साड़े वर गे अद्धी अद्धी उमरें ही लंग जनती है ते वाई गुरु जी वही वली गर लागी आपा इन सब चिजों विच इनना न मारी खिट टात मौ जनती हम चीज़ाण मौ अधे ना मिन जली एक र्या नाम दी आखाण बंदागी लागी थाओने वही इचार्न पार नंधी समझ ऑने घी ते गुरुंग जी वही जांगान ओना अधूट का खाल्चा वाहि गुरुजी की फत्र